ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, BJP की डबल इंजन सरकार का मतलब क्या होता है, इसका प्रमाण tumakuru में बनी एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर फैक्ट्री है। इससे tumakuru दुनिया के नक्शे पर चमक गया है। इसके शिलान्यास और उद्घाटन दोनों का सौभाग्य आपने मुझे दिया था। ये इतनी बड़ी फैक्ट्री इसलिए बनी क्योंकि हमने सेना के लिए मेड In india system देने पर बल दिया। Congress पूरी तरह से देश को इंपोर्टेड पर निर्भर रखना चाहती थी। Congress के लिए डिफेंस सेक्टर एक ऐसा क्लब रहा है, जरा पुरानी बातें याद करने होगे तो पता चल जाएगा। डिफेंस सेक्टर एक ऐसा क्लब रहा है जहां मामा, चाचा, सगे संबंधी मिलकर देश को लूट सकते हैं। ये Congress की 85% कमीशन सरकार थी, 85% कमीशन सरकार, जिसने HAL यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को बर्बाद कर दिया था। याद कीजिए, 4-5 साल पहले Congress के नेताओं ने Karnataka में आकर HAL पर क्या-क्या झूठ नहीं फैलाया था। HAL के कर्मचारियों को भड़काने का प्रयास किया गया था और उस समय किया गया था जब सीमा पर हमारी सेना तैनात थी। इस चुनाव में इनके मुंह से एक बार भी, ये मीडिया वाले याद रखें, एक बार भी Congress के नेताओं के मुंह से HAL का नाम नहीं निकल रहा है। क्यों? क्योंकि जब HAL पैदा हुआ ना, तब से आज तक HAL ने प्रॉफिट के नए रिकॉर्ड बनाए हैं। सबसे ज्यादा प्रॉफिट अभी हुआ है जी।
यही tumakuru में है, यहीं पर है फैक्ट्री, यहां के लोग काम करते हैं। पहले प्रॉफिट नहीं होता था तो माल चोरी कहां होता था, और modi आने के बाद प्रॉफिट होने लगा। कारण साफ है दोस्तों, जब Congress सत्ता में थी तो कमीशन के बगैर डिफेंस डील नहीं होती थी। ये BJP की सरकार है जो देश में ही डिफेंस की आधुनिक फैक्ट्रियां लगा रही है और देश की सेना को सशक्त कर रही है। बंधु भगिनी रहे, BJP सरकार यहां tumakuru में अनेक प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। हाल में ही tumakuru में साउथ india के पहले इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का शिलान्यास हुआ है। डबल इंजन सरकार यहां इंडस्ट्रियल टाउनशिप के निर्माण पर भी तेज गति से काम कर रही है। tumakuru रायदुर्ग रेल लाइन हो, tumakuru चित्रदुर्ग दावणगेरे रेल लाइन हो, इससे यहां विकास और में और तेजी आएगी। लेकिन Congress JD(S) ऐसे हर प्रोजेक्ट को भी रोकने में लगी हुई है। बिना 85% कमीशन खाए ये कोई काम आगे नहीं बढ़ने देंगे। जब इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बनेगा तो किसान को भी नुकसान होगा और उद्योगों का विस्तार भी नहीं होगा। और ये 85% वाले जब तक उनका 85% नहीं होगा आगे नहीं बढ़ेंगे। अब आपको मैं याद कराता हूं 85% है क्या भाई? ये modi की बात नहीं है। Congress पार्टी के वरिष्ठ नेता, Congress पार्टी के प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमान राजीव गांधी, उन्होंने पब्लिकली सार्वजनिक रूप से कहा था कि मैं दिल्ली से 100 पैसा भेजता हूं तो गांव में गरीब के पास जाते जाते 15 पैसा हो जाता है, 85 पैसे की चोरी हो जाती है। ये खुद राजीव गांधी ने कहा था। और तब तो पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक Congress ही Congress थी। उस समय उन्होंने Congress को सर्टिफिकेट दिया था, 85% कमीशन का सर्टिफिकेट राजीव गांधी ने दिया था। वो 85% कमीशन वाली Congress आज भी अपनी आदतें छोड़ने को तैयार नहीं है। और इसलिए मेरे भाई बहनों, आपको मेरी एक बात याद रखनी है।
JD(S) का हर कैंडिडेट Congress का ही कैंडिडेट है। JD(S) को दिया हर वोट Karnataka में निवेश को रोकेगा। और मुझे बताइए भाइयों, हमारा संकल्प है Karnataka को नंबर वन बनाना, पूरे देश में नंबर वन बनाना। आप सहमत हैं मेरी बात से? क्या Karnataka को नंबर वन बनाना है? Karnataka को नंबर वन बनाना है? कौन बना सकता है? कौन बना सकता है? कौन बना सकता है? भाइयों बहनों, Karnataka को नंबर वन बनाने के लिए घर घर से एक ही संकल्प चाहिए, ई बारा निर्धारा, ई बारा निर्धारा, ई बारा निर्धारा, बहुमत BJP सरकारा।